नमस्कार दोस्तों, Amit Tech Point में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा pm kisan samman निधि में सत्यापन शुरू हो गया है। इसमें बहुत सारे लोगों के नाम लिस्ट से हटाए जाएंगे। तो दोस्तों, आप यह वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपके समझ में आ जाए कि किन किन लोगों का नाम लिस्ट से हटाया जाएगा और किन किन लोगों का रखा जाएगा। तो बिना किसी देरी के आपको दिखाते हैं वो न्यूज़। दोस्तों, यह आज की दैनिक जागरण की न्यूज़ है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। यहाँ पे लिखा है, किसान सम्मान निधि लाभार्थियों का भौतिक सत्यापन शुरू। दोस्तों, यह उत्तर प्रदेश के उन्नाव की पुरवा तहसील की न्यूज़ है और यह कार्य बहुत ही तेजी के साथ पूरी इंडिया में चल रहा है। तो चलिए मैं आपको थोड़ी दो चार लाइनें पढ़ के बता देता हूँ कि इसमें क्या लिखा हुआ है। दोस्तों, लिखा हुआ है, किसान सम्मान निधि में पात्रों का भौतिक सत्यापन शुरू हो गया है। इसके लिए कृषि विभाग की टीम गांव-गांव में किसानों के पास पहुंचकर मृतकों व अपात्रों के नाम का मिलान शुरू हो गया है। टीम द्वारा गांव में की गई जांच में बड़ी संख्या में मृतक व सेवारत सरकारी कर्मचारी मिले हैं। तो दोस्तों, इसमें जो है जब टीम ने जो है गाँव गाँव में जाकर सर्वे किया है तो वहाँ यह पता चला है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका किसान सम्मान निधि का दो हज़ार रुपये आ रहा है, लेकिन वो लोग एक्सपायर हो चुके हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो गवर्नमेंट की तरफ से कोई पेंशन पा रहे हैं, वो भी जो है pm kisan samman निधि का लाभ ले रहे हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मौके पर सरकारी नौकरी कर रहे हैं, वो भी pm kisan samman निधि का लाभ ले रहे हैं। तो दोस्तों, और किसी का भी नाम नहीं लिस्ट से हटाया जाएगा। यही लोगों को जो मृतक हो चुके हैं या फिर सरकार की तरफ से पेंशन पा रहे हैं या फिर जो है सरकारी नौकरी कर रहे हैं, इन्हीं लोगों के नाम लिस्ट से हटाए जाएंगे। तो दोस्तों, और सबको जो है pm kisan samman निधि का लाभ मिलता रहेगा। और एक बात मैं आपको और बता दूं, अभी तक अगर आपने pm kisan samman निधि में ई के वाई सी नहीं करवाया है तो करा लीजिए, नहीं तो आपको ग्यारहवीं किस्त तो दी जाएगी, लेकिन ग्यारहवीं के बाद बारहवीं किस्त आपकी रोक दी जाएगी। इसके बाद आपका लिस्ट से नाम हटा दिया जाएगा, आपको फिर से पूरे नए वाला प्रोसेस करना पड़ेगा। जैसे आपने शुरुआत में pm kisan samman निधि का रजिस्ट्रेशन करवाया था, इंतखाब लगी थी, बैंक पासबुक लगी थी, आधार कार्ड लगा था, काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाएगा। इसीलिए अभी तक आपने के वाई सी नहीं करवाया तो करवा लीजिए, क्योंकि उसकी लास्ट डेट इकतीस मई है। अगर आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर कोई क्वेश्चन है तो हमसे आप कमेंट करके पूछिए, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।